तो इस तर आगे है अगे सब्सक्राइब तो इकोनोमिक्स क्लास है और एकोनोमिक्स में हम लोग आज क्या पढ़ने वाले हैं सब्सक्राइब करेंगे खोड़ा बहुत ऐसे तो हमीशा कोस्टिनल सरी चलता रहता है वेट सात्मे में आपको आज इंट्रेस्टिंग जो एक पॉइंट था दिमांड सप्लाई का एक कन्क्लूजन होगा आज बेसिकलिए अच्छा मैंने लास दिन बोला था इकुलिब्रियम और प्राइस एकुलिब्रियम और प्राइस ऑफ इनी प्रोड़क्ट और सर्विस सिंपल सा कॉंसेट है सब्सक्राइब अगर आप पाडले जी बिस्किट्स खाते हो तो तीन टाका दाम क्यों है मैगी का पैकेट 14 रुपिस क्यों है इसके पैशन हुआ है यह पैशन नहीं किया था यह ओनलाइन ले रहा हूं तभी से यह सब देखा इससे पहले तो मैं कभी नहीं देखा तो इसका मार्केट डिमांड की विशिस में इसका भी प्राइस डिसाइड होता है है तो मैं उनलाइन सर्च करके देख रहा था यह पेन मैंने जब लिया था तब तो बोर्ड पेन एक साथ लिया था अब इंडिविजूल इसका भी दामसर हजार देड़ अजार 2000 के आसपास का इसका प्राइस कैसे डिसाइड होता है यह रोप्लेन का टिकेट काड़ होगे उसका दाम कैसे डिसाइड होता है मतब कौन सा फैक्टर है जो प्राइस को डिसाइड करता है जैसमें डिमांड सप्ले रोल प्ले गरता है बिलकुल करता है बिलकुल डिमांड सप्ले रोल प्ल फिसे अगर बजार जाते हो बजार गए सर आप लोग कभी सब्सक्राइब कर ने विजिटेबल मार्केट या फिश्श मार्केट या ग्रोसरी ये सब्सक्राइब जाओगे देखना में बेंगौली फूड में अभी फैशिन क्या है करेंट फैशन क्या है जानते हो बेंगौली फूड में ऐसे मेरे घर पे तो नहीं होता है स्थेपिए अधिया से अधिया अधिया विलकाटम है इसे नहीं अपर फिर भी अभी छेड़ा है इसे हीलिश-माच थेंग बिगयल का ट्रेंड एक अधिया करेंट टायम पे मार्केट मेरे इलिश-माच या हिलसा आता है और लृइट-टर्च हूं not in West Bengal but the whole Bengal region, क्यों? Special taste होता है, खिलसा एक ऐसा special होता है, जो नॉर्मली रहता है समुंदर में, बैट सर अपना अंड़ा देने के लिए मतलब बच्चा प्रजनन होता है उन लोग का, तो नदी में आते हैं, और जब वहापस जाते हैं, मतलब फ्रेश वाटर में आते हैं, अंडा देने के लिए और वापस जाने के टाइंब ये इसको पकड़ा जाता है फिर ऊसका टेस्ट भी इसले ना तो पुरा समुन्दर वाला और ना फी पुरा नदी वादा ना तो sweet water वाला टेस्ट है और ना ही salt water वाला टेस्ट है mixed up टेस्ट है और इसलिस का इतना demand है देखने भी बड़ा बहुत ही beautiful होता है मतब इस silver color का होता है मैं इतना जानता हूं so it's really interesting now point is that sir मैं क्यूं बोल रहा हूं हिल्सा के बारे में बेंगॉली इमोशन से लाँ फटेंटी फटा एक बिंगॉली फामिआरड हे जब चुंता में अ में प्रइंज फटेंट 10 ह rok तब अब तवर क्रेंट्डी रेस भर चल रहतें इन्य अईडिया घर में ज़रूर हाँगा हिल्सा प्राईसिं कुलकाता सर कुलकाता में सेव positives 1800 केजी चल रहा है Посो प्रॉब्ली तीक है 1700-1800 प्रॉब्ली यह से देखने में होता है कि up लें को सिल्वर ग्लरगा होता है किल्सा फीश ओ पम यह देखो यहां पर आपको प्राइस चाड़ भी दिखेगा ठीक है यह देखो रिलीफ और बायर्स यह आज का इक अब रहे हैं मतलब बायर के लिए बहुत चिंता का विश्य होता है कि हिल्सा का दाम क्या रहेगा ही ओपर करता है छोटा हिला थोड़ा सा कम लिट में चलता है बड़ा हील सा थोड़ा सा हाई रिट में चलता थो मैं जितना जानता हूं वो चिकेन से में मार्केड में जाके कभी नहीं करीदा यह सब से मतब पता नहीं कुछ प्राबलम है तो मैं नहीं जाता हूँ नपॉइंट इस दाइट किसर कहने का मतलब यह है कि यह जो सेश हम देख रहे हैं यह श्रब्राइस क्यों होता है एसा प्राइस क्यूं होता है यह प्राइस क्यों होता है उनको प्रॉब्लिम नहीं है क्यों because they can buy 1500-2000 वा गीजी का फिश they can buy but lower middle class they also have emotions but उनको problem होता है क्योंकि ज्यादा दाम बाला होता है West Bengal में production थोड़ा कम है बांगलादेश से ज्यादा आता है एक्सपोर्ट करना इंपोर्ट करना पड़ता है यह हिंसा जो है सब्सक्राइब करता है अगर बांगलादेश कभी बोल दिया ना किसब्सक्राइब हम लोग दτι्हा नहीं देंगे एक बार ऐसा हुआ ठागे ढेंकि बांगलादेश ने पंगलादेस ने अइंडिया को हिल्सा देना कि बंद गर दिया था ऑचली इंगलादेश के लोगों को पता है जानते हो ना वो लोग 200 साल यहां पर रहा है ना बागलादेश में special kind of लना मिलता है ना बाटसवने पता है बट बांगलादेश से लंग्ला जायेगा बहती ही समय लगेगा और टाइम-taking as well as मुश्किल है फिर भी बांगलादेश को ज्यादा प्राइस मिला था इसलिए बांगलादेश इंगलैंड को यूके को एक्सपोर्ड किया था हिलसा जैसे यूके को एक्सपोर्ड कर दिया था ज्यादा से ज्यादा हिलसा इंडियन मार्केट प्रॉब्लम में आ अब कहना क्या चाहता हूं कि बंगलादेश से अगर वेस्ट पेंगॉल में सप्लाई कम हो जाता है मार्केट में दिमंड हाई है दिमंड हाई है मार्केट में स्पेशली इंडी मौन सुन सीजन इस ऑॉगस्ट सेप्टेमबर ये जो टाईम है ना ये हिल्चा फेस्टिबर होता है यहां पर इतना जॅधा लोग एमोशनल है क्या मैं सही बोलना हो रहे आरे वेशली बेंगॉली पीपल अंडरस्टेंड डिस क्या मैं सही बोला तो एक दिन का बिना खना पकाया रखता है उसके बाद हिंसा का बहुत लोगों को खिला जाता है पूजा होता है बेसिकली रिच्वल्स है तो यह उसमें भी हिंसा का बहुत पापा करिद के लाते थे बच्वाइब अभी होता है बट मैं हमेश्का नहीं रह पाता तो पॉइंट इस डाट कि यह हिंसा का सप्लाइए अगर कहीं पर किसी कारण से यह सब बात तो करता रहता हूं मौनसुन से इसले थोड़ा बता दिया तो पॉइंट इस दाट सरी यह प्राइस का इकुलिब्रियम यह कैसे डिसाइड होता है यही मैं अक्छली बात करना चाहता हूं कि डिमांड और सप्लाइए दोनों मिलके दिमांड सब्लाइए दोनों ही आप चाहते हो everything ठीक है तो हम लोग सर डिमांड भी पढ़ लिए सप्लाइभी पढ़ लिए ठीक है हम लोगों ने जिसी का अगर किसी का डिमांड का कोई चाप्टर अभी भी मिस्स है तर प्लीज उसको अभी भी प्रेंडिंग मत रखो अगर पेंडिंग है तो जस्ट कंप्लीट करो सर और कोई डाउट है तो डाउट भी क्लियर कर लो कि सर्ट डिमांड सप्लाइए यह दोनों चीज जैसे आपको पता चल जाएगा उसका अंदर का इच अन एवरी पॉइंट अगर आपको पता चल जाएगा अभी अमलोग डि पॉभीइंग esos result so equilibrium price in a market y Cowasec decade क्डेंड होगा its determination between demand and supply demand and supply love he just point में जाके एक दूसरी के साथ इंटर सेक्ट करता है मार्केट में प्राइच design desire whala ना फैक्टर बनता है यह पी जीज्जादा तर कहां होता है कौम्पिडिटी मार्केट तर आप बोलोगे अब ही कौम्पिडिटी मार्केट क्या है क्या कॉम्पिडिटी मार्केट क्या क्या कॉम्मपिडिटी Commerce होता है यहां पर कंपिडिशन नहीं होता ऐसा चीज़ी लुग मार्केट है जिए कि क्या हो जाता है यह प्रापर कंपिटिटिटेजम गरने वाला कोई नहीं है, इसलिए प्राइस डिसिजन उस कंपणी के हाथ में होता है, मार्केट के हात में नहीं होता. मार्केट के हाथ में नहीं होता कंपणी के हाथ में होता है जब मार्केट में मोनोपॉली आता है एनी कंपणी का आप एक्जांपल दे सकते हो तक जानते हो आप लोग फोड़ा कोशिश करने से आप बोल पाऊगे आप लोग जानते हो सब थोड़ा सा ट्राइब करो मोनोपॉ आप लोगो मार्केट बोलके आपको में डिटेल्स में बात करूंगा तर वहां पर अलग अलग मार्केट के बारे में बात होगा मुनपॉली मुनपॉलिस्टिक ऐले बॉपॉली दूपॉली थीक है है पर्फेक कंपेटिशन जैसे अभी जो मैं बात कर रहा हूं गी बिसकलिफिक पर्फेक्ट कंपिटिटिंग मार्केट के बारे बारे है कों बहुत है आप इस यह इस ले का कॉंपिटिटर है इसलिए का कमपनी का भी कॉंपिटिटर है और प्रोडेक्ट वाइस बोल सकते हूं जैसे एक पॉपुलर एग्जामपल लेते हैं आईफोन का कोई कॉंपटेटर है क्या नो नो यह मारकेट में और भी बहुत सारा फॉन कंपनी है लाओं वेसे कंपड्य को कोंपर कर सकता है लो नो इसनन जी का कहना है नो बाकी लोग का क्या क्या कहना है कि अ कि टर्ट करते को्ठीड ओदॉल स्टथ हो नो इक जाटटर्ट्ल्स का इंट हूं आइफोन का कॉंपिटिटर क्यों नहीं मिलता हमें इसका स्पेशलिटी आइफोन का कॉंपिटिटर इस भी नहीं मिल पाता है बिकॉस आइफोन इस वेरी स्पेशल आइफोन या एपल का फोन बहुत ही स्पेशल होता है और इंपोर्टेंट बात यह है सर एपल का फोन मतलब जिस स्पेशल फीचर्स या जिस स्पेशल क्या चाटेगरी के साथ या आता है इसका कोई दूसरा पॉंबिट रिपनी एमार के एक कंपनी आया है वन प्लस बोलके पर वन प्लस का मैक्सिमम क्या दा में सब लुए वन प्लस का मैक्सिममम मं पॉसत तो लह दिए आईफोन का ना ना वन प्लस वन प्लस वन लक सेवेंटी फैटाउज ताउसेंज का मिलता है एक आज एक चली आइफोन को कंपेटिशन देने के लिए मार्ट एक तीज के तेक्ता है तो फिए थोड़ा सा कोशिश कर रहा सबसे बड़ा चीनता है अभी आइफोन का इमोशन जो इस तरह से लोग में में है तो मैं जस्ट ही कहना चाहता हूं आपको कि अगर किसी का किसी अपने बिजनेस पे जिसका मोनोपॉली है वह दान फुद डिसाइड करता है उसको मार्गेट कॉम्पीरिटर के बारे में चीनत बिजनेस ठीक है डिसाइड करता है कि प्राइस कैसे डिसेड किया जाए उसमें मोनोपॉली मोनोपॉली स्टेक अलिगोपॉली वह कैसे काम करता है मैं डिसक्स करूंगा पट करेंटली करेंटली आफ फोकस करो पॉम्पीरिटी मार्केट तो जैसे कि फिश का मार्केट ठीक large number of buyers and large number of seller, ऐसा market जब आता है ठीक है, large number of buyers and large number of seller, large buyer, large seller, वो basically एक competitive market को basically show करता है, large buyer and large seller, seller मतलब supplier and buyer मतलब consumer, ठीक है, so large buyer, large seller मिलके जब market को control करता है, वो competitive market हो जाता है और यहां पर एक इंप्रेस्टिंग यह होता है सब्सक्राइब के शीडूल के हिसाब से मार्केट में उसका प्राइस भी डिसिशन होता है जैसे कि आपको मैं हिंसा के बारे में बोला या फिर आप एनी इनी मार्केट प्रोड़क्ट परले जी बिसकिट से लेके कुछ भी आप सोच सकते हो और यूँगें तेक इस एक्जामपल के लिए हाँ पर कुछ ऐसा प्रोड़क लिया गया जिसका प्राइस पाइब है फॉर है थ्री है तू है वान थे आप इसको फाइब के जगा 500 कर सकते हो 400 कर सकते हो 300 कर सकते हो ठीक है यहाँ तो ऐका-व 100 कर सकते हो घ्रेड्ट प्रोड़क्त है ना करेगा पट्सप्लाइब ढूर स्प्लायर प्राइस प्राइस की आट यहां पर समझने लगा क्या बात है अगर किसी प्राइस का प्राइस पांत बिसे कली मार्केट में लेकिन उसमें खरीदने वाले लोगों का संखा कम है सिर्फ सिक्स कस्टमर सी या चे डिमांड हो रहे हैं मार्केट में लेकिन सप्लाइ करने के लिए अब अगर मार्केट में सेल बढ़ाना है तो प्राइस को क्या करना पड़ेगा इंपेक्ट ऑन प्राइस क्या पड़ेगा सर्थ प्लीज तेल में दाम जब 5000 है तिर्फ 66 क्वांटिटी मार्केट डिमांड है प्रोड़ेट का क्वांटिटी सप्लाइट 31 अल्मोस्ट है मतब सप्लाइ है मार्केट में आब लोगे पट कंजूमर इस नौट रेडी तो बाई कस्टमर बाई करने के लिए रेडी नहीं है ऐसे सिच्विशन में अगर आप अपना सेल बढ़ाना चाहते हो इस इफ सेल इंक्रीस करना चाहत हो तो क्या करोगे की को रोगो सेर बोलो कि अना सब्सक्राइब को डिक्रीस करना पड़ेगा तो पांच जैसे दाम देगो 4000 हो गया कि सब चार हजर दाम हो ना चेख विए लेंप में अब बार क्वांटिटी ऑरडर हो रहा है लेकिन सब्सक्राइब काफी एकुलिब्रियम नहीं है अभी वी तो स्टील मार्केट में जगा है सप्लाइगा पर डिमांड क्यों नहीं हो रहा है विकास प्राइस हाइए तो इस प्राइस को और कम करना पड़ेगा तो देखो डाउनवार्ड मुमेंट हुआ है जब-जब सप्लाइब मतलब सप्लाइब अब इस प्राइस हाइए रहेगा जब जब प्राइस हाई रेंज में रहेगा सप्लाइट तो खोश होगा and they always want to supply more है पट वैट डिमांड कम हो जाएगा नाव डेर इस अनदर पॉइंट जब प्राइस थीन अजर में आ गया सब जब प्राइस 3,000 में आया तब आप देखो डिमांड 19 का है सप्लाइं भी 19 का है मतलब इंदिस सिनारियो सप्लाइ और डिमांड दोनों सेम कंडिशेंस पर आ गया सब लेकिन अगर मैं नीचे का दो सिच्विशन देखो जब प्राइस 2,000 है और जब प्राइस 1,000 है प्राइस 2,000 में सप्लियर इस वेरी आपी च्छॉरी तंषूरी प्ली मरी वेरी आपी चाटाइस थाड़ इक उपनीघ इस थाड़ तेंड गार इस दोहज़र में मिल रहा है थीन फाज़र का चीज 2,000 में मिल रहा है कंजुमर इस डेडी तो बाई पट सप्लायर इस नौट रेडी तो सेल यह 25 डिमांड करता है बट यह 12 से जाधा मार्केट में सप्लाय रेडी नहीं है तो जब ऐसा हो जाए मार्केट में क्या करना पड़ता है यह आप शॉल्य सब्झाइ तो बता है अब्ड़न को यहां पर दॉना को हैपी किस ने बना सकते थैपी किस प्राइस में जहां पर दो एक दूसरे हैं इंटरसाख्त करल रहा है यहF that is when price is 3 or 3,000 in our example जब दाम 3,000 है डिमांड भी खुश मतलब कंजूमर इस हैपी इसको बोलते हैं made for each other इसको बोलते हैं अगर मार्केट में कंजूमर नहीं होगा तो सप्लाई किसको करेगा और अगर मार्केट में सप्लाइर नहीं होगा तो कौन बनेगा तो मेंट फॉर इच आदर तो होना चाहिए है ना तो मेंट फॉर इच आदर जिस पॉइंट के भी होता है वही मार्केट में प्राइस बीकोड़े नगे आप एकुलिब्रियम है कर पारें बिकॉस मार्केट डिमांड सप्लाइए मैच हुआ अब इसी चीज़ को जब अगर आम ग्राफिकल प्रेजेंटेशन में डाले इसको अगर आउं ग्राफिकल प्रेजेंटेशन में पूट करें तो इस लूक लाइक इससीपल सा एकसेश और यहां पर क्या करना होगा आपको ज्यादा कुछ नहीं है अगर कॉंसेप्ट क्लियर है ना बहुत दीजी है कि एकसीज में कॉंटिटी को पूट कर देते हैं और वाई एकसीज में प्राइस को पूट कर देते हैं देंगे है प्राइस को पूर्ट कर देते हैं अब राइस रेंज को तुड़ा राय कर ले थोड़ा है है प्राइस रखो लोड़ा में ये तर्णे के का रेंज येरेंज में स्थे मतलब स्थी थाउजन इस तू ए वान एम जिरो ठीक है नाव डिमांड पर्सपेक्टिव एंड सप्लाई पर्सपेक्टिव दोनों बताना सर ठीक है बात को समझो मैं राफली कर रहा हूं बट आप कॉंसेप्ट कॉंसेप्ट वाइस बात को समझो सर पहले बताओ आप ही लोग करें पहला ग्राफ डिमांड के लिए करें कि सप्लाई के लिए करें बोलो सब्सक्राइब लोग जैसे बोलो कि वैसा करूंगा को कि कि किसको पहले पूट करें डिमांड को कि है सब्सक्राइब करतें तो डिमांड के हिसाब से अगर हम लोग ड्रॉप करना चाहें तो डिमा ओलॉप ऑभ डिमाड फोल॑ करना ऑप्राइस इंक्रीज कि निमाड डिक्रीज क्राइस डिक्रीज डिमांड इंक्रीज पर इस्रूल को फॉलॉ। करना है जिसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा सर जब दाम अच्छा इधर quantity भी थोड़ा दे दिया जाए क्या बोलते हो कि quantity भी थोड़ा पूट कर दिया जाए जिक्स सिक्स है सिक्स के बाद 12 है फिर आपका 19 है 31 है है अब मुझे बताओ जब दाम 5000 है तो डिमांड क्या होगा कम होगा की ज्यादा होगा कि अब जब दाम कि पांच अजर है तब डिमांड को जब दाम 4000 हो जाएका तब डिमांड थोड़ा पड़ेगा ना जब 3000 हो जाएगा तब और थोड़ा बढ़ेगा जब 2000 हो जाएगा तब और थोड़ा बढ़ेगा जब 1000 हो जाएगा तब और थोड़ा बढ़ जाएगा अगर मैं इस सारे लाइन को कनेक कर देता हूं तो यह बन किया मेरा डीडी अब आप सेम कॉंसेट में सप्लाई को समझों तेम कॉंसेट में अभी हमें अब आप लोग सप्लाइर के पॉइंटर द्यू से मुझे बताना कि मैं क्या करूं की ए एक सप्लाय एक सप्लायर हुआ प्राइस में सेल करना तब है क्या सोच रहां थोड़ा कम कर रहों कि जब 3820 खुरुडगं कर दिया जब 2000 और थोड़ा कम कर दिया जब 1000 घडी कर देचा कि अपर थोड़ा बहुत इधर अधर हुआ है कि यह क्या हो गया कि अब इसको अगर हम यहां पर यह जो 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 मेरा बैसे के लिए लाइन आ गया इसको अगर मैं यहां से हटा देता हूं कि अगर मैं यह सब चीजों को हटा देता हूं कि जो एरिया पड़ा रहेगा तो सिंपल इसको हम लोग एक एरिया इधर और एक एरिया इंदर जैसे आप यहां पर देख सकते हूं एक डिमांड कर लाइन और एक सप्लाई कर लाइन ऐसे बना है सब पस वह जो ड्रॉइंग करन के लिए जो जरूरत एरिया है उसको आगर आप ठोड़ा सा हटा देते हो तो आपका ग्राप देखने में ऐसा होगा एक डिमांड का लाइन और एक सप्लाइट और जिस पॉइंट में यह दोनों मार्ज करेगा डाइस पी एकुलिब्रियम तो इन आवर एक्जम्पल तीन हपी और कंजुमर भी हपी लेकिन सर आपको एक एक इसका बहुत बड़ा इफेक बताता हूं अब कर देखो एकॉनोमेक्स पढ़ेंगे और इसका मार्केट इफेक्ट नहीं जानेंगे तो फिर एकॉनोमेक्स पढ़ेने का क्या मतलब है ना डिमांड सप्लाइज समझ गया ह दोड़ाइस भी अंडेस्टनिंग हो गया लेकिन ओइकॉनोमेक्स एक सोशल साइन्स है। एकॉनोमेक्स देख सोशल वेल अग्तौइंस है। जब सोसाइटी में इसका एफेक्ट समझ में आएगा तभी न सब्जेक का कोई मतलब है अधर्वाइस सब्जेक का क्या पढ़ा क्यों क्यों पढ़ोगे बेकार में कोई भी सब्जेक्ट हमारे लाइफ में जो भी सब्जेक्ट आता है जब से आपनों केजी वान से लेके कि अगर सब्जेक का problem solving skill नहीं है मतलब अगर सब्जेक के अंदर problem solving नहीं है तो वह subject पढ़ना बेकार है मतलब हर एक subject में problem solving skill होना चाहिए सर ऐसा होता है क्या अरे हाँ subject तभी बनता है जब उसमें problem solving skills होता है तो economics भी कुछ problem solve करने का काम करता है कौन से problem solve करता है तर आप मुझे कोई भी subject पूछ सकते हो मैं उसका problem solving skill आपको बता सकता हो बिंगॉली इंडी इंगलेश ऐसा subject हम लोग पढ़के आए लिट्रेचर वाइस ठीक है ग्रामाटिकल बात छोड़ देते हैं वह पढ़ना ज़रूरी है अरे बहुत ज़रूरी है सारा देन YouTube में Facebook में क्या देखते क्या हो कहानी ठीक है हिंदी कहानी इंगलिश कहानी बेंगॉली कहानी आप अपने मदर टंग कहानी जो भी कहानी तो सुनते हो कहानी देखते हो तो कहानी जो है वो लेटरिचर है अब कोई वहाँ पर लेटरिचर में पोईट्री के हिसाब से बताता है कोई प्रोज के हिसाब से बताता है हर सब्जिक्ट में problem solving schemes होता है सकते हैं कोई nobel बनाता है फिर nobel को छोटा-छोटा करके उसका story बनता है एक जमाना था जब लोग लि किसी चीजमें बुरा ही अच्छा बुरा ही अलग जगा में बट बसिकली वही सिखाता एं जिसका घ्लाना लेंगविज में जैसे बिंगॉली भी इंदी इंगलीश हो अगर आपको स्टोरी में किसी का बच्पन में अगर शौक था ना तो बाद में जाकर वही लोग स्क्रि में आजाओ अब बेंगाली हिंटी इंग्लीज के लिटरेटर जानके क्या करोगे अभी अभी तो कॉमेट्स में एकॉनोमिस मतब बेसिकली फाइनशियल डेसिशन लेना है तर मार्केट सोचल एफिचियनशी मैं आपको क्यों यह से बात बता रहा हूं पुछ एकॉनोमिक्स सोचल एफिच्ट sih मैंटर को 1 पाड़ा में रहते हो आप सब्सक्राइब बसक्राइब में कि अब जाहन है आप जहां भी रहा हो इस की इकुलिप्रम उसको बताथे अगर मार्व्रेक्ट छो इस बात में गहरा ही है जब किया समझनला बात है बहुत बड़ा बात है तो बहुत कुछ ना समझcussion वी नहीं आपका समय कितना बहतर हो रहा है कि तना किना अच्छा जी रहा है हूं करता है अगर आपका कंटुर्स है है कि इसका गजोने एक कहानी बिता है प्रॉब्लेम हुआ है किसी कंट्रि के साथ सर यह तो जानते हो आप लोग कि किसका मैप है सरी है है यह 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 इस बार तो हनुमानने नहीं जलाया रावन भी बहुत बद नहीं हो रहा है जैसे कि हम लोग अमारे कहानी में पड़े हैं और रामजी का भी बात यहां पर नहीं है बस्व क्या प्रोब्लम कियो नगा मैं यह इसका मि इसका सोचल एफिशिएंसी लेवल में क्या प्रोब्लम मैं एश्जा सिर्फ का कहानी नहीं एक जमान में भारत का ही करता था इसका प्रूब भी है कि अगर आप शिलंका जाते हो तो वहां का लोगों का जो कल्चर है जो वहां का लोगों का मतलब जो जेनेटिक्स है वह एक्षिली इंडियन जैसा ही है ठीक है इंडियन जैसे नहीं इंडियन ही है एगर आप तामिल लडू को देखते हो यह ता कभी अगर देखा नहीं है अच्छे से ताज देख लू अ यह कि य ethics की आज़िया ज़ो हिस्सा है कि यह जो हिस्सा के इस साइशा है और यह जो जोड़े है सत्व यह धनुस्कडी जोड़ है एरिया है जहां से के लिए वो राम से तु बना है जिसको आदंस ब्रिज भी कोई कोई कहता है सो बिसे के लिए राम से तु है यह जो राम से तु या धनुसकड़ी का जो एरिया है यह इतना पूरा इसी तुरू से राम रावन के वहां पर श्रिलंका पहुंचा था तो बिसीकली तब यह एक ही भारत का ही इंसा हुआ करता था था तो वाट इस पॉइंट इस दाट की तामिल नडू और श्रिलंका एक्षिटी सेमी है इसका मिट्टी इसका कल्चर अल्मोस्स तिमिलर क को इसमिंछ संय प्रप्राइब क्या हुआ कि सोषिल इफचियंसी में प्रोबल में बृब्ले मंगी इभू सिंपल साब्लबाइब संपचर इंधू क्ली मिंट्थी करने में नाकाम है निरенफोर और उससी का प्र आज स्विलंका को देखना पड़ रहे हैं स्विलंका का population कितना है high population है क्या नहीं सर्थ it's not a high population country it's hardly 2 crore population है स्विलंका में लेकिन इसका बेन प्रब्लम नहीं हुआ सर कि स्विलंका demand supply matter को सम्हाल नहीं पाया they are failed to manage they are failed to manage the demand supply situations of their country because due to some bad economic decisions of their government bad economic decisions of their government that is why इतना low populations लेके भी मतब लो नहीं बोलेंगे 2 crore and 2.5 crore के आसपास populations है moderate population है size की साब से इतना moderate population लेके भी इतना family member इतना भी ज़्यादा नहीं है इतना भी ज़्यादा नहीं है भारत तो densely populated है बांगलादेश densely populated है सर भारत भारत तो छोड़ो बांगलादेश सबसे densely populated country है world का दुनिया का सबसे ज़्यादा densely populated लोग बांगलादेश में रता है पतब इतना ज़्यादा density दुनिया के किसी भी country में नहीं है भारत और बांगलादेश में जितना density है इतना डेंशिटी दुनिया में किसी भी देश में नहीं है इतना लोग को भी मेंटेन कर लेता है बंगलादेश आपको भी बोलेगा सर्ण नाचरली पटाईला इसलिए हां वह रीजन जरूर है पर सब नाचरलल मैंटर के साथ गौर्मेंट डिजिशन्स भी मैंटर करता है तर जैंक बंगलादेश इकोल्स तो और ओडिसा औरश्यजश साइश बलिए कंनाचर लोग अगर अगर मैं बंगलादेश के साथ या विस्पेंगोल के साथ स्ट्रिलंका को लिए का साइस को घरण चिलंगा चोटा है साइज में येस ठीक है साइज में छोटा है जो पॉइंट इस दाट फिर भी चिलंगा का पॉबुलेशन भी लो है 2.5 कोड समझने के लिए आपको ना यह कि WORicon अरब producer शड़ना पड़ेगा इकुलिबर्याम प्राइस जोशल से लिएंस को इकुलिब्रियंप और सुशल एफि मैं यह समौझना जरूरी है इसको लिए आपको मैं प्रैक्टिकल बता रहे हूँ सिलंका का सिच्विशन को समझा रहा हूँ दो मिनिट सिलंका में पमें स्रेलंका में प्राइस करेंटली इंडियन रुपीज में अगर देखा जाए तो सर स्रेलंका हाइक दी फोल प्राइस पेट्रोडर अल्टाइम हाई इंडियन रुपीज में देखा जाए तो 420 पर लीटर एक लिटर प्राइस चल रहा है लंकान रुपीज में लंकान रुपीज में 470 के आसपास चल रहा है एक लिटर प्राइस हमारे देश में प्राइस कितना है अरे बोलो इनी आइडिया इंडिया में करेंट प्राइस है नाइटी सिक्स नाइटी सेवन पूट पूटी हंड्रेट के आसपास है एक लिटर प्राइस जादा है कि पिट्रोल जो बहुत ही ज़रूरी एक चीज़े है लेकिन नौट जस्ट्रोल पिट्रोल महेंगा मतलब नॉर्मल फूड भी महेंग कि पोटेटो प्राइस आप चस्ट सर्च करो पोटेटो प्राइस यह सबस्क्राइस एक पूरे डेटा है मैं आपको शियर करूंगा तो पूटेटो का प्राइस स्रिलंका में एक केजी आलू का दाम भी आप देख सकते हो तू 15 रुपिस केजी कॉलम्बो में 215 एक केजी आलू का दाम है हमारे यहां पर 30 से 40 टागा केजी है सर जोर से जोर 50 रुपिस केजी है अगर कोई 12 पीस अंडा लेना चाहता है तो सिलंका में 435 के असपास का दाम है अब्थम जिमाजिन कि कि सेवस्ट उंच में हाई चल रहा है तर आप सोचो कि High Price everywhere इतनाह इतना है प्राइस देच कुशेच उप्राइन कंगा खरीटने सूचेगा है अलू सर कि double थी पार्लैमेंट के नहीं स्रेलंका के सामने लोग जिस तरह से एक्जूट हुआ है आप समझ रहे हुआ ना स्रेलंका का क्राइसी सिटेशन जो मैं आपको बताना चाहता था कि स्रेलंका इसके पास फॉरेक्स फॉरेक्स खतम हो गया है आप जो डॉलर इंकाम करते हो ना जितना ज्यादा डॉलर कमाओगे उतना आपका फॉरेक्स बढ़ेगा और उसी फॉरेक्स से बाद में आप इंपॉट करोगे तो सस्ता पड़ेगा तो इसके पास फॉरेक्स जिज़ा बहुत खरब खरब हालत में है तिंग्स लाइक गोल्ड डॉलर्स और डॉलर्स लाइक असेट इस तरह का चीज़े अल्मोस्ट खतम और वाल इस प्रोगनेशिस में एकुरेट अट फॉर्स इंप्ली सिंटर्म अफ प्रोब्लम देट रंस मुझ दीपर तो लेट्स टेकिट फॉलंका इस वाद यू कॉल ए इंडियान एकॉनोमी ठीक है इस सम्वेर इन बेट्वें अन कंट्रीज लाइक इस अरीज़ी डिपेंड आने फ्यू स्पेसिफाइट सेक्टर्स स्रेलंगा का एकॉनोमी कुछ स्पेशल चीज़ों पर डिपेंड करता है अन पुछ अग्रिकल्चिलर प्रोडट्स पर स्रिलंका सौट इंकाम करता है इस इंडिट रुपीज तीन आउड और फंड्रेड 10 रुपीज कमाता है तुरीजम के तुरु से त्रू से स्ट्राइट के बारे में थोड़ा आपको इंपरमेशन इसके दे रहा हूं ताकि मैं आपको डिमांड सप्लाइस सीचुईशन समझ स्विलंका में नॉर्मल प्रोब्लेम हो गया तुरिस्ट नहीं आया इस इन एविटेबल एट कंट्री वुड़ विद रॉट प्रोब्लम्स स्विलंकान तुरिजम इंडिस्टी तुक बेटिंग टीकोनोमिस नोसडाइब एक तब नाके बल पे गिरा ठीक है मतलब बुलते है नाक थुबडे पोड़े जावा तुरिस्ट वर नो लॉंगर थ्रोंगिंग बीचेस आइलंड नेशंस अब दी कंट्री लॉस्ट आउट आप प्रेश्यस पर इंकम पर निंकम आना बंग अकुदिन टेटा फ्रॉं ट्रेडिंग एकोनोमी स्रिलंका आंट रेविन्यों और उट्रेड़ान चैना बड़ा एक बड़ा इकानोमी है चैना दी अपने आपको मैनेज नहीं कर पाया बट सब्सक्रीण कुछ और भी प्रॉब्लम हुआ कुछ और प्रॉब्लम हुआ क्या प्रॉब्लम जानते हो कि शिलंका ने डिसीजन लिया था कि वो अपने कंट्री में जो एकरी कल्चर करता है ना कि यह और गानिक एकरी करेगा कि टोटल ऑर्गानिक फार्मिंग कि इसके लिए वो फाडिलाइजर बैं कर दिया था तम्हां तब किमिकल फाडिलाइजर को बैं करके तोटल ऑर्गानिक फार्मिंग करेगा अब ऑर्गानिक फार्मिंग करने में बहुत खचा आता है और इसके लिए गौश्मेंट को भी सब्सटिडी देना पड़ता है बिकास ओर्गनिक फर्विंग में जो इतना दिन फटिलाइजर यूज वो गया अचानक से आप अर्गनिक में सीप्ट होना चाहते हो तो इस टीक ताइम अड अल्सों इस टीक लॉट्स अब मनी तो ये प्रोब्लम हो गया सर अचानक से यह बैंड फटिलेजर येस अल केमिकल अगर आप अचानक से अर्गनिक में सिप्ट हो जाओगे तो आपका जो अग्रिकल्चर है ट्री प्लैंटेशन है टी चाहिक से जो आप इंकम करते हो टी एक्सपोट बहुत बढ़ा एक एरिया है शिलंगा के लिए टी एक्सपोट में प्रॉब्लम है उपर से एक रिपोट है टी इस शिलंगा सिंगल बिगस एक्सपोट ब्रिंग इन मोर थन 1.25 बिलियन ए यर बेकिंग अपर अट्मोस्ट 10 पर्सें अप्रिस एक्सपोट इंकम आप समझ रहे हो एंड दी इन फॉट्ट आउट कुस्ट टी प्लैंटेशन और पार्मर्स दियर ली बद आलसो रिले नहीं टी डी टी डिलेटेड़ अवरीडिंग फाइनच्यल सेक्टर हर चीज में इसका एक चीज में आता इस अलगातर हर चीज में आ जाता है इसे हालत में सिलंका में डिमांड सप्लाई या बहुत हो गया सब्सक्राइन नहीं है डिमांड तो है दिमांड इस प्राइस में बिकेगा टिमांड्ड फैसा है वह खरीट पाएगा जिसके पास नहीं है वह नहीं खरीट पाएगा इसके पास foreign reserve नहीं है foreign reserve 2.8 billion से गायव जो 755 billion हुआ गरता था 7.5 से 2.8 billion just one year में और ऐसा नहीं कि यह 2.8 billion रह जाएगा पिट्ट्र पाइ करना है बिकाज बिना पिट्रल का तो कुछ भी नहीं हो पाएगा पिट्रल बाइ करने में सबसे जाधा पैसा लगता है किसे भी कंट्री का तो foreign exchange reserve बहुत important था अब foreign exchange reserve भी उसका ख़तम होते को जा रहे है ऐसे situations में वह international market से जो import करता है वाइन में इक्सवाइग सब्सक्राइब बाइस फिर लंका वंस तो भी उनको बाहर से लाना पड़ता है यह विल पर इपर इड विडिव दिजर्व देपर जो रिजव उसने आंट किया वहीं से दिना पड़ता है अनफोर्शनेटल यह थे थे एपने एक्सवाइब फिर लॉट लेक्या सकता है तर रिंटिंग प्रेस का एरिया है जो चिलंका में अच्छा होता है चिलंका गन परिंट ल सब्सक्राइब करने का सिटूइशन को दिखा जाएगा कि और पैसा चपाना पड़ेगा पर यह कुछ सब्सक्राइब कर सकता है तो अगर आप पैसा भी च्छापते हो ना वी वर्थलेस हो जाएगा पैसा तभी च्छाप सकते हो जब आपके पास अपना एसेड सो कभी कभी छोट थोड़ा बहुत पैसा करेंसी चापके मतब प्रेंड करके आप फोड़ा बहुत प्रॉब्लम सब्सक्राइब कर सकते हो पर प्रॉब्लम लाइक दिस इसके लिए जैनुवीन एकोनमिक प्रॉब्लम को सॉल्व करना होगा अभी फॉरेंड लगा को बचने के लिए एक ही रस्ता है स्रिलंका नेट और हलसे फोरेंड हैं स्रिलंका अभी पांच साथ साल याट देस स्था सेटेना होगा नश्याम का प्रॉब्लम धिरे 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 खक्तम होगा समझ मीया रहा हैं सर ठिकें लिए एंस अ ओर आल अवाओट इस वट सो या श्रिलंका वीट इंगर्डिस कॉक्टिल अप्रमिक मेस्मेंजमेंट था प्रिलंग ने जो किया वो यह बिसिकलिगानों स्मांडेजमेंट है पैंडेमिक ओड़ और अंडिया ये वेल्ड बेंक आयं वेलोग नहीं करता है ना तक श्रलंगा का यह सीचुएशन ठेक नहीं हो सकता अब देखना से help तो ऐसे नहीं करेगा न कोई लोन भे करेगा अपने घर से कौन कितना help कर सकता है हमारे आसपास में कितना लोग गरीब है क्या हम लोग हर गरीब को चाके help कर सकते हैं सर आपर सरांडिंग अपर लॉट्स और पूर पीपल श्राइब कि एक दिन किसी को खाना कि हम क्या उस पोर पीपल को रीज बना सकते हैं सर अरे बोलो ना या रोज खाना खिला के भी आप उसको रीज बना सकते हो अगर आपको प्रॉब्लम करना है तो रूट लबल में जाके करना पड़ेगा यह दो दिन का कुछ पैसा ठीक है डोनेट करना चाहिए दान करना चाहिए वो एक गुड़ वे हैं ठीक है यह एक अग्यूमन बिंग अगर आप जो दरिद्र है जो पूर है उनको हेल्प करो सब्सक्राइब इस टीशन लेना होगा ताकि देश में गरीब ना रहेख ताकि देश में भीकारी ना रहे ताकि देश में ओल पीपेल ना रहे तो इसके प्या करना होगा से बहुत सम्पल बात बात संपल है पर करने के लिए महनत चाहिए फ्रोजेक्स चाहिए इंप्स और सीइसे कि अगर यह सब बात आपको समझह में आ जाएगा न आतारी जो कहानि में आपको अब सुना रहा हूं अब करेगा यह समझना मुश्रा स्रिलंका फ्रॉबल्म है just the problem जैसे मैं अपना स्रेट मेरा है भी बहुत व्हत। मेरा स्टेट मेरा अपना स्टेट i इंडिया मेरा मात्री भूमी है इंडिया के अंदर कोई मेरा होम है तो वह बिसीकली पस्ची मंगाल इसा टीक है वेस्ट बिंगॉल इस इस माइं होम स्टेट में कुछ प्रॉब्लेम चल रहा है क्या प्रॉब्लेम क्या तर मेरे होम स्टेट में अजकल ना मतलब डेसे के लिया साघीड के तरफ से कुछ इस तरह का नीटी चल रहा है सब को पैसा पालिडिक सा यह पॉलिटिकल एजंडा है ताकि आपको पैसा दिया जा रहा है आप गोड़ दो जैसे अलग-अलग योजना बनाया किसी को अलग-अलग नाम भी दिया मैं नाम भी यूज कर रहा हूं स्री करेगा उसके लड़की का चाधी करेगा उसके लड़की के उसके लड़की देंगॉल लगवर्मेंट न सब्सक्राइब पेरेंट्स को कि आपके बेटी के शादी का शाड़ी गौवर्मेंट देगा सर क्या माबाप इतना दिक्कार हो गया है कि अपना बेटी का शादी देने के लिए बेनारोसी नहीं दे सकता 3000-2000 में आ जाता है अगर फोड़ा महेंगा लेगा तो 5000-1500 में आ जाएगा जो जैसा फैमली है एक बेनारोसी भी नहीं दे सकता वो साड़ी अगर 3000 का भी बेनारोसी सबसे सस्ता बाला लिया मैंने अगर दस क्रोड में से पांच क्रोड अगर फीमेल है उसमें से अगर शादी करने वाले एज में 20-25 साल के एज में अगर लड़की का मैं काउंटिंग करूं अगर बहुत सारा प्रोजेक्स चल रहा है जिसमें लगखी लगखी रभंडर गुल के प्रोजेक्ट है जिसमें हर लड़की को 500 अगा करके देने का एक प्रोजेक्स चला है तो तब मेरा बात यह से इसा फ्री का पैसा मत दो तैडिस दी पॉइंट सर्फ कुछ महनत में करें उसके बदले में दो फ्री का क्यों पैसा दे रहे हो आप कुछ किया क्या कुछ प्रोजेक्टिव करेगा तो पैसा दो ना कि विदाउट इनी प्रोड़क्टिविटी कोई काम नहीं कुछ नहीं सरकार कि कहा किसका पैसा रहे जो सरकार पैसा बाढ़ देते हैं चाहे कोई भी गवर्मेंट करें मैं अपना स्टेट के बारे में बोल रहा हूं बगर ऐसा ओडिसा में होता है जाड़कंड में होता है विकार होता है किसको देना चाहिए अगर कोई मानों की जैसे ओल्ड एज पॉपुलिशन से ठीक है बुड़ा हो गया पेंचन ओल्ड एज पेंचन सत्तर पचप्तर साल का बुड़ा है उनको दिया जाए ठीक है लेकिन यूद को क्या यूद को क्यों बेटे-बेटे पैसा देगा विए नरोशी साड़ी अगर वानों फांच क्रोड में से अगर देश में दस लाग लड़की का भी शादी होता है ना मतब स्टेट में तो दस लाग इंटू पंदरा सो समझ रहे हूं सर इतना पैसा सिर्फ बेकार में बेनारोशी साड़ी बेने में सरकार का खड़ कितना होता है कवे काउंट किया अप लोग को समझाता हूं तो इस पहुतर से और लड़की का शादी होता है उसमें अगर सरकार के तरफ से देड़ हजर का भी शाड़ी दिया जाता है तो इतना पैसा सरकार सिर्फ कर्ज करता है कितना होता है तेड़ो क्रोड चलों दस लाक लड़ी का शादी थोड़ा मैं जदा माल लिया एक लाक हो जाएगा कि एक लाक तो ही जाएगा एक लाग लिए कि पीड्ति चार पेशा पीशolenia कोई का मतलब है कोई काम सिखाओ उसमें से कुछ प्रोडेक्टिविटी करो उसी को सेल करो एक्सपोर्ट करो देश के अंदर बिजनेस क्रियाट करो लोगों का जेनुवीन आर्णिंग क्रियाट करो तब ना प्रॉब्लेम सल्यूशन होगा यह जैसे मैं आपको क्यों बता रह यह आपको श्वूट टम प्रॉब्लेम सॉल्फिन स्कील देगा यह यहां ने इसा प्रॉब्लेम क्रेट किया सिमिलर प्रॉब्लेम हमारे यहां पर स्टेट भी कर रहा है जैसे कहां हुआ हुआ है वेस्प्सपेंग और देली पंजाग बहुत बहांकर हालत में हैं बहुत परहालत में इतना लोन हो गया है ना अभी इतना जानलो सर जितना वेस्ट पेंगॉल का हिसाब मैं मुझे पता है इसमें जब 2011 में टीपीम गॉवर्मेंट वेस्ट पेंगॉल को छोड़ा था तो पर हेड़ दो लाग का लोन था मतलब हिसाब अगर अब अभी करेंटली हिसाब है पर हेड़ लोन मार्केट में वेस्ट पेंगॉल का दो लाग का हिसाब अभी साथ लाग का लोन है रेबड़ सरकार का डेबड के मतलब अगर स्टेट के जगा गर एक कंट्री होता तो आज सोचो कि स्रिलंका से भी हालत खराब हो जाता कि जस्ट बिकॉस वेस्ट पेंगॉल इस पाट अफ इंडिया ले रहे हैं नहीं तो न स्रिलंग का जैसा हालत से भी बत्तर हालत हो जाता है कि जैनुवीन बता रहा हूं सब जैनुवीन बता रहों रियल चैने जिस तरह का सिटूइशन केड़ हो रहा है प्र्डॉड करने से और सथ से कोई बी करें कोई पिघन कर делिम और ज्याद से और ज्यूद कर हैं पंजाब का ये भी बहुत दिखावा कर रहा है lat ऐलेक्टिसिटी प्री में वाटर क्यूं प्री ओं रहा है तो पेमेंट लो फ्री में क्यूं आई छिएंवल जोठाव ये निद्न चाहित फिर कहें बंत को प्रोगी करें B сложно करो लेकिन ऐसा भी हमेशा के लिए फ्री नहीं decision D करते के लिए थोड़ा समय थो डफ्लामेंट हो जाए तो फिर पेमेंट लेना चालो करती तो क्श इसको फीर ले पहले और आता हैं कैस बक्ड देता है कि शब्ग देना बंद 14 यह यह जीओ फोन पर पहले ना किसी और no तर्टे लुपेस किसी को ट्वेंटी रूपेस थर्टे रूपेस कैश्बैक देता था पेटी एम आज का ले सब देना बंद करते हैं मतलब जैसे जैसे आप पॉपुलर हो जाओगे और आपको नहीं देगा इतना सारा बात मैंने आपको क्यों कहा विकॉज इतना सारा बात करने के पीछे एक सिंपल सा बात था जैसे हम लोगोंने प्रोड़क्त राइस डिटर्माइन किया जैसे तीन टाका का पाडलेजी बिस्कुट्स या तीन हजर का प्राइस एकुलिप्रियम अब मार्केट एकु कैसे अपने आपको स्रिलंका जैसे सिचुएशन से बचा सकता है अब कभी स्रिलंका वाला सिचुएशन ना हो इससे बचने का क्या उपाए है सोशल एफिशेंशी रप्रेजन दी नेट गेंस तो दी सोसाइटी फ्रम ओल एक्षेंज डार मेड इन पर्टिकुलर मार्केट अगर आप सौट अगले के मार्केट जाते हो और आपका प्रोडेक्ट का खर्चा हुआ तो आपने कितना सर्प्लास कर लिया तो आपने सोचा था हंडेट रूपीज लगेगा अच्छल में एक्टी हुआ मार्गें करके आपने कम कर दिया तो यहार फिलिंग हापी विकॉज यू सेव 20 रूपीज यू सेव 20 रूपीज इस ऑलवेज गी प्लेजर तो इकन्जुम सब्सक्राइब करता है और मैं आपको बता दू भारत में ऐसा भी फैमिली है जहां पर 600 रूपीज में वह अपने बच्चे को ट्यूशन दे सकता है क्या मैं सही बोल रहा हूं सर तेल मी ऐसा होगा कि नहीं यह तैना अगर आप डेली 20 रूपीज सेव करो 30 डेज में आप 600 सेव करोगे 600 पर मंद में एक मा या पापा आपने बच्चे को पढ़ा सकता है एक अच्छा टूशन भी दे सकता है तो कंजूमर वेलफियर अगर आपके पास सर्प्लस होगा तब ना वेलफियर करोगे छोटा-छोटा मैटर सर बहुत बड़ा कारणामा करके जाता है इकॉनमिक्स में जान है सर जान हर बड़ा प्रॉब्लिम का सलूशन है इसमें वह समझने के लिए न वह इच्छा होना चाहिए आदा से जादा लोग तो इकॉनमिक्स में ग्राफ देखके डर जाता है यह वगवान मेरे दिमाग में एकॉनमिस कोच नहीं जा रहा है क्योंक उक्टुपस जासा लगता है और वह ग्राफ से क्या लेना देना श्राइटो अंडेस्टेंड इकॉनमिस का प्रॉब्लम सॉल्विंग स्कील्स तो कंजूमर सर प्लास कंजूमर सर प्लास आपको जिस तरह से बेनिफिट दिया ना वेलफेर दिया उसी तरह से प्रोडूसर अग्राइट को सlles प्रोडूसर जी तरह से प्रोडूसर प्रोडूसर डियुक्ट प्रोडूसर ना वह सप्लाइर का सरफ्ल में सब्सक्रप्लास अगा व गैर वियुक्र नाव मढाल। in the market namely producer surplus producer surplus is the benefit derived by product producers from the sale of unit above and beyond their cost of producing that in this occurs when the price they receive in the market is more is more than the minimum price at which they would be prepared to supply it is represented by the area above the supply curve and below the price line मतलब producer का बारे में सूचो यह supply का लाइन है यह price का लाइन है प्राइस लाइन और supply का आपका जो बीच कह रिया है यह producer का surplus area है तर कैसे producer surplus करेगा अगर अगर आप 10 रुपीज में बनाते हो और अगर आप उस ठेन रुपीस के प्रोडूक को 20 रुपीज में सेल करते हो उप्रोडक्ट 20 में सेल करना है तो कितने का प्रॉफिट कर लिया आपने तेन रुपीज का है ना टेन रुपी एक्स्ट्रा लेकिन अगर यह तेन का कॉस्ट फिफ्टिन हो जाए तो यह सेवेंटीन हो जाए तो आपका प्रॉफिट क्या हो जाएगा कम हो जाएगा यह सन्नो जितना आपका कॉस्टिंग बढ़ जाएगा उतना आपका प्रॉफिट यह सर्प्लस कम हो जाएगा तो एक प्रॉड्यूसर यह सप्लायर के लिए क्या प्रोडॉक्शन कॉस्ट बढ़ना अच्छा है क्या production cost increase होना उनके लिए हमेशा बेकार है because yes hello क्या बोला किसीने I think Sanon ने कुछ बोला बोलो okay sir ठीक बोलो कुछ कहना चाहते हो yes कि कहना चाहते हो कि अच्छा ठीक सब्सक्राइब तो नव कोश्चन इस दाइट मैं जो बोल रहा था आपको अगर प्राइस बढ़ जाता है जैसे माने आपको मैं आपकी तो अगर मानों कि टी ठीक है इंडिया में भी टी होता है अब अभी आप मुझे बताओ कि को बनाने में और फिर उसको मार्केट करने में इंडियान मार्केट में टी में जो खर्चा पड़ रहा है तो स्विलंकार मार्केट में भी क्या सेम खर्चा पड़ रहा है कि जैसर इंडिया के ठी कहा होता है आसाम में होता है वेस्ट जैंग ओल में अहीं होता है और सव्हमें क में स्पर पाहसे में तो ऑंधुल त। बस चतले में स्रिलंका में चार्टका लीटर है पिंडिया में हंड़ेध सब्सक्राइब करोल याAre प्रोड़क्शन करने के लिए ज़रूरी राव मेट्रियल बाई करना मैनसाक्चरिंग के लिए फिर टी बनाने के बाद उसको मार्केट में सेल करने के लिए जो ट्रांस्पोर्टिंग चार्जेस है वो स्रिलंका में हाई है इंडिया में लो है तो इंटरनाशनल मार्केट में इंडिया और श्रिलंका को लो के परेंट शिट्यूइशन इंडिया को ति क्योंकि च्वालिटी का टी श्रिलंका भी अच्छा है इंडिया का भी अच्छा है we are not question is that लेकिन स्रिलंगान टी मार्केट में बहुत हाई डेट में पिछेगा वो बहुती वेरी कंस्टमर को सेल पर आएगा पर इंडीन टी पुरा मार्केट बर में इधर उदर सारा सारा दुनिया में सेल कर पाएगा तो इस तरह से क्या हो जाएगा सर प्रोड्यूसर का सर्प्लस स्रिलंका में जो टी प्रोड्यूसर है उनका सर्प्लस क्या हो जाएगा कि कम हो जाएगा कि तुम हो जाएगा विम Lud 17 क्चा एंडिया आप इंडिया के अंदर मी चेक करो चैनल हमारे दिस में कुई हमारे ते र कूध में भारत अभी आनलमें नमबर में न्हीं न्हीं न चाइन चायन है एक फृट्रॉटाक्ट्शन में इंडिया वह नंबर व thigh9 नंबर्वन एक तू अ स्ट है या मिट्सर प्लोजवेट density इइडिया के पस अइन्डिया के पास यह सबसे ज़्यादा का बंधी है विट बनाने वाला देश है गवेट सपलाइठ वाला देश दुणिए किसको माना जाता है यूक्रेन पुमाना जाता है यूक्रेन को दुनिया का वीट बास्केट भी कहा जाता है यूक्रेन को रशिया के साथ वर लड़ रहा है इनका अलग क्रैसिस अब ऐसे हालत में उक्रेन का वीट एक्सपोर्ट उना हथा जिव करेंस पूरा यह उरोप में एकच्छा ब का हूं यह धी यह उरोप नहीं सबस्काइद sensor को अव्ज़ आफरीका में होता है और उपसे यह सप्लाइब टे नाचुरल प्रॉबल्म हूआ है अमडुका में इनफ लेशंगjem एपितना नहीं हुआ है तो अमेरिका भी सप्लाइ नहीं कर पा रहा है जितना वेट चाहिए तो अफ्रिका एंड साथ अमरिका में जैसे अर्जेंटीना का हलत बहुत कराब है अर्जेंटीना का फाइनशिल सिचुएशन भी बहुत खराब है सर अर्जेंटीना साथ अमरिका का बहुत बड़ा एक अब अर्जेंटीना जैसे कंट्री में भी प्रॉब्लेम बहुत है यह भी अच्छा अग्री कल्चर करता है बट इसका भी प्रॉब्लम है बहुत ज्यादा इसमें इंफलेशन चल रहा है कि इतना जानते हो महेंगाई इसके नेच्स ट्राइब और सब्सक्राइब जाएगा अर्जेंटीना का इरिया है उसको पॉमपस कहा जाता है पॉमपस बोलके पूरा उसका एरिया है जहां पर बहुत अचा खेती होता है बट वह भी प्रॉब्लम में नाचरल प्रॉब्लम में आ गया एकोनोमिक सिचुशन में लड़ाई लड़ा है इंटर्नल सिविल वार सिचुशन भी हुआ है सो डिफरेंट सिचुशन डिफरेंट वाल्ट वाइट दीख रहा है सा ऐसे हालत में अमेरिका डबलू ट्यों के तुरू से भारत पे प्रेशर कर रहा है कि आप अपना वेट एकोड़ करो अब अपना वैर्ट एक्सपोर्ट करो तुर्की का ऊंट बहुत खराब है, तुर्की is a very developed nation, very developed nation, but it's a very problematic situation now, एजिप्ट भाहंकर आलफ में है, political drama वो basically अलग-अलग लड़ाई, Middle East का जो लड़ाई है, Syria, Iraq में जो जानते हो, आप लोग में नाम और क्या बताऊं ठीक है, एजिप्ट में लेकिन भारत ने फिर भी एजिप्ट और तुर्की को weight supply किया, because they are in serious situation, Lebanon Lebanon नहीं परसर, Lebanon there also economic crisis बतब अल्मोस्ट 30-40% of the world economic crisis में जा रहा है अब WTO के थूँ से US, इंडिया के उपर pressure करना चाहता है कि इंडिया आप wheat export करो 2-3 कुछ export किया भारत में, but इंडिया अभी export करना बंद कर दिया क्यों जानते हो इसमें अमेरीका गुस्सा हो गया because sir sir, India wheat production में number 2 है, but look at our population sir 140 crore plus और density देखो हमारा चाइना का problem अलग है चाइना number 1 तो है पर चाइना का density is not like us चाइना का density और चाइना का size देखो गया तर भारत से दो गुनाब जादा बड़ा है चाइना size भारत का जो पुराना मैप है उसमें भारत और चाइना almost same था अगर आप चाइना देखो गये यह है चाइना का size उपर से यह वाला हिस्सा भारत का लेके रखा बहुत बड़ा हाटी है भारत के अंदर कितना कितना चाइना के दर दो दो भारत बूस जाएगा देखो आना अब इतना बड़ा देश में कितना पॉपुलेशन है वान फिफ्टी क्रोड प्लस प्लस क्रोड सम्टिंग जादा भारत से इसका अगरी कल्चरा लैंड भी हमसे जादा है लेकिन चाइना का एक प्रॉब्लम भी है यह जो एरिया है ना चाइना का इस एरिया यह पर नॉर्मल सैंड डिजर्ट ठीक है वो अलग बात बट उसको छोड़ देते हैं साइड चाइना रेस्ट्रिक्टिव एकॉनमी चलाते हैं उनको ओपर दुनिया के कोई प्रिशर नहीं रहता है अलग बात है चाइना का अलग कॉंसेट है बट भारत ने ना किया क्योंकि अगर दुनिया भर में क्राइसीज हो रहा है अगर भारत भी वीट एक्सपोर्ट कर दिया अफिर बात में हम लोग क्या खाएंगे इसले मोदी जी ने ना कर दिया हम लोग देंगे अभी नहीं देपाएंगे पहले भारत भारत को खाना किलाना है बहुत मैंद से लास्क शत्तर प अमेरिका भारत को रोटी के लिए भीग दिया था रोटी और अमेरिका एस सर हमारे पास इतना रोटी नहीं था इसके लिए एक बहुत विमस के से पिएल-480 कि ने एक अनोमम में बहुत बड़ा केस माना जाता है पी एल-480 कि अब इधित्य प्यटी में से लोन पे यहूं खरिजना पड़ता था बिकाउज भारत के पास इतना खाने के लिए भी रोटी के लिए भी कुछ नहीं था यह पुराना केस है 1960s का the fundamentals of relationship are somewhat similar to 1960s even today at the time the U.S. had attempted wheat diplomacy with India मतब भारत को रोटी देके ऐसे मतब diplomacy कर रहा था ता कि भारत अमरीका के हिसाब से चले the relationship had soured once the U.S. tried to attach tough conditions to its wheat supplies six decades later India is more than self-sufficient in wheat production tables have turned today now the U.S. wants India to export its wheat to other parts of the world amid rising price due to Ukraine whereas India is avoiding falling into the wheat trap all over the again the ghost of T.L. for 80 of the situation is a situation मज़ा आ गया जिस वीट के लिए अमरिका भारत के उपर दादागिरी मार दा 1960 पे विकास भारत इंडिपेंडेंडेंस होके जस्ट साल ही वा था ठीक है तब एक स्पाइनल लेस भारत के उपर अमरिका दादागिरी मार रहा था आज उसी भारत के सामने हाथ गिराना पड़ रहा है अमरिका को भारत गेंगू दो supply weight to us to us as well as to the world कि भारत इस ट्रैप में और नहीं गया सकता क्योंकि भारत फिर से लोगों के भारत को खाने के लिए वेस के उपर डिपेंड करना पड़ रहा है यह हुआ ब्रिटिश के कारण इंगलैंड ने 1176 बेंगॉली कैलेंडरियर इसको चियत तो इसको बंगाल बंगॉल का काला दीन भी कहा जाता है क्या किया था जानते हो, it's a man-made, it's a man-made food crisis, built in India, पुरा Bengal, पुरा Bengal, पुरा Bengal's और Bengal's area है, ये food supply में वर्ल्ड में टॉप करता है, वर्ल्ड में टॉप करता है, मतलब आज का बंगलादेश और बेंगल और ओडिसा रीजियन और बिहार, ये वर्ल्ड का most fertile land है, ये मैं नहीं कह कर रहा हूं, the economist, famous father of economist modern day में, Adam Smith कहता, कि वर्ल्ड का सबसे fertile land is with this area, इससे fertile area दुनिया में नहीं है, दुनिया में नहीं है, और ये एरिया जो food production कर सकता था, इंग्लेंड में basically drought हुआ था, इंग्लेंड में food नहीं था, इंग्लेंड अपना problem को solve करने के लिए, नियर 1920-1930s के time पे, पुरा Bengal का food, basically rice and related foods, पुरा का पुरा foods लेके, इंग्लेंड चला गया था, इंग्लेंड चला गया था और यूरोप में sale किया था, पैसा कमाया था, प्रॉब्लेंड में क्या हुआ जानते हो, प्रॉब्लेंड नहीं हुआ, जिस Bengal के food से, आधा से जाधा भारत को खाना मिलता है, बेंग्ल का rice production से, पुरा का पुरा North India को rice मिलता है, जैसे North India के wheat से Bengal को wheat मिलता है, similarly, तो Bengal का problem Bengal का नहीं था, बेंग्ल का problem पुरा भारत में फैला, और भारत में ऐसा economic crisis हुआ, उपर से British फाइदे के लिए हम लोगों से नील farming करवाता था, नील farming मतलब indigo farming, यह सब आप लोग हिस्ट्री में पड़े हो, इसे वितियास में पड़े हो सब जबर दस्ती इंडिको farming जब भी होता है ना इंडिको farming क्या करता है, लैंड का fertility को खतम कर जित्ते अगला चार-पांच साल लिए और इंग्लैंड में यूरोप में नाहिल का मतलब indigo का इतना डिमांड था कि ब्रिटिज जान बूझ के इंडिको farming जबर दस्ती इंडिको farming करोगे तो आपका लैंड का हालत खराब हो जाएगा और सारा का सारा फाटाइल लैंड में जबर दस्ती इंडिको farming और तब सब उनके हिजाब से और उसी कारण था कि बंगल का पूरा रीजियन बंगलादेस तो बंगलादेस को के कुछ नहीं थाना तब ठीक है इस तोटल नोन अस बेंगॉल अफूट क्राइस सिचुएशन स्क्रेट अला उटमेटिकली अब इसका भरपाई करते करते 1960 में अमरीका का दाड़ा गिरी हमारे पास ना तो राइस है नहीं हमारे पास वीठ है और नहीं हमारे पास मिल्क है प्रॉब्लम के बाद में अफ्टर इंडिपेंडेंस आमूल ने सॉल्व किया आमूल ने सॉल्व किया विद दी अडिनिस्टेशन सब सर्दार बल्लभाई पैटल एंड क्यूरियन क्यूरियन जो डॉक्टर थे गुजरात के आनंद में मिल्क फैक्टरी बना के एक पो अप आज भारत मिल्क प्रोडक्शन पर दुनिया में नंबर वान है आपको जानके अच्छा लगेगा तो भारत को मारने के लिए न विस्टन वर्ल्ड बहुत कोशिश तिया इसको मारने इतना असान नहीं भारत है सर भारत मोर दैन 10,000 का एक सिविलाइशन से जब यह अमेरिकन वेस्टन व्ल्ल्ड निवस्ट्यू यूरोपयान व्ल्लड ना जननम तक नहीं गवा था जैक सेमस्ट कुछ भी पहले पढ़ रहा था एक वेस्टन एक्कॉनोमिस्ट बोल रहा है कि वह वेस्टन पीपल और मच नहीं नीन पीपल इंटिया यह सब इस्टन वडल्ल है ना त कि इस्ट कितना भी हमसे अंडर डेवलब हो वेस्ट को इस्ट के उपर ही डिपेंड करके रहना पड़ता है वेस्ट के पास वो सब चीज नहीं है जो इस्ट के पास है भले ही वो कितना भी डेवलब हो जाए उसे डिपेंड भारप के उपर चाइना के उपर करना ही पड़ता है यह बात आज आप लोग नहीं समझोगे यह तो मैं आपको कुछ-कुछ एक्जांपल दे रहा हूं बाकि जैसे जैसे आपका इक नॉलेज बड़ेगा न सर आप समझ जाओगे कि यह कितना बड़ा बात है सर देखाया आज अमेरिका को भारत के सामने हाथ पड़ना पड़ रहा है टेबिल कैसे चेंज हो गया देखो भई वीड दे दो जिस भारत पे वह भीक दे रहा था पर नहीं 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 लोन लिया था 96 में जाके 1960 का पील 480 का लोन रिपे हुआ सर अच्छा है कि नेवर जी ने लोन नहीं आ था अगर मतब बेसिकली हेल्प ले लेता तो क्या है ना हेल्प लेने से आपको उसके हिसाब से चलना पड़ता है ठीक जैसे पाकिस्तान अमेरिका का अमेरिका का हेल्प ले लेके उस सब्सक्राइब colonial concept so this is how economic efficiency can be achieved equilibrium price के तुरू से तो यहां पर एक important बात है सर market में product का price ऐसा level में होना चाहिए ताकि consumer में खुश हो और producer में भी खुशीड है तो for all quantities below OQ मतलब अगर OQ से भी कुछ quantity है there is a difference between the price that producers are willing to accept for supplying the good and the price that prevails in the market producer surplus disappears when market price is at equilibrium जब market price पी पर आ जाता है तो producer surplus भी नहीं रहता that is price that we sellers are willing to offer for sale is equal to the price that they receive मतलब अगर price जो है न वो automatic equilibrium हो जाता है जिस पर producers का भी उतना surplus नहीं होता है consumer को भी जादा surplus नहीं होता है तो ना तो consumer को बहुत जादा बेनिफिट ना तो producer को बहुत जादा बेनिफिट तो market equilibrium ठीक है तो यहीं यह इमेज आपको वही बताता है कि किस तरह से social efficiency create होता है this is also called market equilibrium social efficiency राचिप्रीट बोध producers and consumers enjoying maximum possible service they enjoy maximum possible surplus but ultimately price will be decided where ना तो producer का बहुत surplus होगा ना तो consumer का surplus होगा उसी में price decide होगा and market equilibrium होहां पर होगा जहां पर दोनों को surplus मिलेगा but market अपना दाम डिसाइड कर देता हूँ तर डिमांड सप्लाई का पावर समझें आप लो तो डोंट underestimate the power of a demand and supply इसको underestimate करोगे तो मुश्किल में पड़ोगे तामनी नोट थोड़ा देख लेना और यहां पर आप नीचे जाओ पोश्चिन करो demand for a commodity refers to sir kya बोले और यह सब बोलने का जरुड़त है अब ही बटाउ demand for a commodity refers to desire backed by ability to pay for the commodity need for the commodity and meaningless to pay for it the quantity demanded of that commodity at certain price the quantity of the commodity demanded certain price during any particular period of time option D option D the quantity of the commodity demanded at a certain price during इनी पर्टिक्लर बिड़ ऑफ राइन यह कंप्लीट दिमांड अप्धी कॉमोडिटी है इस अभी बच्चा-बच्चा कोश्चन हो गया सर इसको मैं क्या आपको पढ़ाओ ऐसा सो कोश्चन से सरंद। आउन से यह कोई को क्लास में से अगर अगरो क्लास का कॉंसेट रहेक हैं कूछ रौ में बता दूँगा मंडे को जिनको मैंने यहां पर बुलाया यहां पर आकर टेस्ट देंगा जाना जो घर बैठके टेस्ट देना चाहते हो जैसे की यहां पर कभी प्रोग्रम अगर बदल जाए इसलिए बोल तो ठीक है? अर लोड्य ओन्य मॉर्णिंग? कोश्यन पाठी है दोबो टेस्ट देवा ना, डिबांड सप्लाई चे अच्छा, वाट्साप ए थ्रू दिये? वाट्साप ए अमी कोश्यन पाठी है दोबो अच्छा ना, अमाई की खाताई लिखे कोड़ता हावेता? खाताई लिखे हाँ, अमाँ की जस्ट आंसर गलो, श्याट कोश्याट? अज शुदू आंसर गूलो? अज अज आंसर और दाग नमबर अच्छा, अज और क्वेस्टन आंसर टेपावो की कोड़े शर्ट? अमी कोश्यन पाठाबो, वाट्साभी बाठी है दोबो और भीडियो गुलो देखेने भीक हैं, अज नी कोश्यन आशर देवा आछे आपनी बोले चिले नगुलो ने कुड़ो ना वीडियो जेगुलो पाठाबेन बोलेची नगुलो पाठाबेन आचा ठीक आचे आपनी आचके पाठी लिट्स ठीका साथ? पटीदी रशायाओ नोपट पटीदी आओप ठीका साथ? ठादा फिर? नाइक